Hello, good morning, good afternoon, good evening. और आज का हम लोग का जो वीडियो है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है दो कारण से। पहला, और इसमें एक तो ये दो अगस्त से आठ अगस्त के बीच में है। इस अभी इस पीरियड में करंट के अच्छे न्यूज़ नहीं हो पा रहे थे, इसलिए वीडियो कंटिन्यू आप लोगों को नहीं मिल रहा था। करंट के न्यूज़ जैसे जैसे अच्छे मिलेंगे वैसे वैसे आप लोगों को वीडियो मिलता जाएगा। तो चलो आज का हम लोग वीडियो स्टार्ट करते हैं। और इस वीडियो में जो सबसे पहला है वो है RBI monetary policy, ठीक है। अब इसमें क्या हुआ कि आरबीआई ने अपने रेपो रेट और अन्य जो भी मॉनेटरी से जुड़े हुए जो रेट हैं उसमें कोई बदलाव नहीं किया है, ठीक है, कोई चेंज नहीं हुआ है। समझते हैं इसको कि आरबीआई की गवर्नर की अध्यक्षता वाली छह सदस्यीय मौद्रिक नीति समिति, ठीक है, जिसका नाम क्या है, एमपीसी, इसने एक घोषणा, इसने जो घोषणा किया है उसमें ये कहा है कि कि रेपो रेट को चार प्रतिशत और रिवर्स रेपो रेट को तीन दशमलव तीन प्रतिशत पे ही बरकरार रखा जाएगा। मतलब न इसमें कोई चेंज नहीं किया जा रहा है अभी, वो भी क्यों, कि कोरोना के कारण, ठीक है। अब समझते हैं कि ये आरबीआई का रेपो रेट या रिवर्स रेपो रेट क्या होता है। देखो, रेपो रेट वो रेट है जिस पर आरबीआई बैंकों को कर्ज देती है, मतलब जिस दर पर आरबीआई बैंक को कर्ज देती है, ठीक है, उसको हम लोग रेपो रेट कहते हैं। और इसी आधार पर बैंक भी, ठीक है ना, अपने ग्राहकों को कर्ज मुहैया कराता है। समझ रहे बात? इसी आधार पर बैंक भी ग्राहकों को कर्ज मुहैया कराता है जिस दर पर बैंक खुद, ठीक है, आरबीआई से कर्ज पाता है। अगर मान लो आरबीआई ज़्यादा कर्ज, ये कम, आ, कम रेपो रेट पे अगर देगा तो बैंकों के पास ज़्यादा पैसा आएगा, ज़्यादा पैसा आएगा तो पब्लिक ज़्यादा पैसा लेगा, जब पब्लिक के पास ज़्यादा पैसा आएगा तो उसका परचेजिंग पावर बढ़ जाएगा, और जब परचेजिंग पावर बढ़ जाएगा तो डिमांड बढ़ेगा, ठीक है। पर आरबीआई ने इस बार अभी ऐसा कुछ भी नहीं करने का ये विचार किया है और इसी के तहत उसने अपने रेपो रेट को जो चार प्रतिशत है उसको मेंटेन रखा है, ठीक है। अब है यहाँ पे देखो एक कि रेपो रेट कम होने से बैंकों की बड़ी राहत मिलती है, ठीक है। बैंक भी इसके बाद कर्ज को कम ब्याज दर पर ग्राहकों तक पहुँचा सकता है। अब एक रिवर्स रेपो रेट क्या होता है? देखो, रिवर्स रेपो रेट वह दर होता है जिस पर बैंकों को उनकी ओर से आरबीआई में जमा धन पर ब्याज मिलता है। मतलब आरबीआई क्या करेगा, बैंक से जो उल्टा, मतलब रेपो का ही उल्टा हो गया, बैंक से क्या होगा, पैसा ज़्यादा ले लेगा तो पब्लिक के हाथ में पैसा कम रहेगा, तो ठीक है, तो अब क्या होगा, उसका जो परचेजिंग पावर है वो घट जाएगा, ठीक है। तो ये सब आरबीआई समय समय पे करते रहते ताकि मार्केट में जो इन्फ्लेशन है उस इन्फ्लेशन को मेंटेन करके रख सके, ठीक है।
अब है कि देखो बाजार बाजारों में नकदी की तरलता को नियंत्रित करने में रिवर्स रेपो रेट काम आता है। ये क्वेश्चन आप लोगों को पूछ सकता है कि रेपो रेट क्या होता है, रिवर्स रेपो रेट क्या होता है और रिवर्स रेपो रेट का काम क्या होता है। तो बाजारों में नकदी की जो तरलता है, लिक्विडिटी है, उसको नियंत्रित करने में रिवर्स रेपो रेट काम आता है। नकदी बाजार में जब भी बहुत ज़्यादा दिखाई देता है तो आरबीआई रिवर्स रेपो बढ़ा देगा, जिससे कि बैंक ज़्यादा ब्याज कमाने हेतु अपनी रकम उसके पास जमा करा दे। ठीक है, चलो अब आरबीआई पहले जो है पहले ही फरवरी से लेकर अब तक रेपो रेट में एक दशमलव पंद्रह प्रतिशत का कटौती कर चुका है और इससे पहले आरबीआई ने पिछले साल रेपो रेट में एक दशमलव पैंतीस प्रतिशत की कटौती की थी। आरबीआई गवर्नर ने भी कहा कि आने वाले समय में अर्थव्यवस्था के पटरी पर लौटने की उम्मीद अभी भी कम है, दो हज़ार इक्कीस बाईस तक जा सकता है, ऐसा हो सकता है ये। ठीक है, और ये इसलिए भी बुरी खबर है क्योंकि कोविड नाइन्टीन के मामले में कमी के बजाय बढ़ोतरी ही हो रहा है, तो हो सकता है कि मार्केट को नॉर्मल होने में अभी समय लगे साल भर। ठीक है, चलो हमारा जो दूसरा यहाँ पे जो न्यूज़ है वो है सीएजी के नियुक्ति पर। आप गिरीश चंद्र मुर्मू का नाम सुने होंगे, ये भी बेसिकली जो जम्मू कश्मीर में अभी ये राज्यपाल थे और ये जम्मू कश्मीर का बेसिकली सॉरी उपराज्यपाल थे और जम्मू कश्मीर का आ, पहले उपराज्यपाल थे जो केंद्र शासित प्रदेश, ठीक है, माने राज्य से केंद्र शासित प्रदेश बने, जम्मू कश्मीर के पहले उपराज्यपाल थे, इस बात को याद रखना। एक दूसरा है कि इन्हीं को सीएजी के पद पर नियुक्त किया गया है और इनको जिनके स्थान पर लाया गया था, इससे पहले सीएजी कौन था? सीएजी का हिंदी क्या होता है? कंट्रोलर ऑडिटर जनरल, ठीक है, नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक, ये होता है सीएजी का पूरा नाम, याद रखना, ठीक है। और इसी पद पर जो पहले थे वो थे राजीव महर्षि थे और उसके जगह इनको लाया गया है, ठीक है, याद रखना। अब है इसमें हम लोग देखते हैं कि नियंत्रक महालेखा परीक्षक ये होता क्या है, थोड़ा सा ये टेक्निकल बातें हैं और यहीं पे आपको सवाल प्रीलिम से बनता है, ठीक है, कि सीएजी एक संवैधानिक पद है। सीएजी का काम सरकारी खातों और धन व्यय की जांच करना है। दरअसल सरकार जो भी धन खर्च करती है, कैग उस खर्च की गहराई से जांच पड़ताल करता है और पता लगाता है कि धन सही से खर्च हुआ है या नहीं। इसको याद रखना कि सीएजी का काम क्या होता है सब। दूसरा है कि यह केंद्र और राज्य सरकार दोनों के सार्वजनिक खातों और आकस्मिक निधि का परीक्षण करता है, ठीक है। सीएजी का कार्यकाल छः वर्ष का होता है या फिर नियुक्त जो अधिकारी हैं पैंसठ वर्ष के आयु तक, या इनमें से जो भी पहले से इसका पालन हो उसके आधार पर सीएजी का कार्यकाल तय होता है।
अब इनमें से आप इसके बाद इस लोका ये ये जो है ये लोक लेखा समिति का आँख तथा इसको कान का दर्जा दिया गया है और यह भारत सरकार की रिपोर्ट राष्ट्रपति को और राज्य सरकार की रिपोर्ट उस राज्य के राज्यपाल को देने का काम करता है, ठीक है। तो सी ए जी एक तो सवाल यहाँ पर पूछ सकता है आप लोगों को, भाई ये कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट होता है या नहीं होता है? ये एक कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट है और काम क्या है इसका कि भाई जो धन का जो व्यय है, ठीक है, वो धन का व्यय कहाँ हुआ है, किस कार्य के लिए हुआ है, कितना हुआ है, इसका पता लगाता है, ठीक है। या वो धन खर्च नहीं हुआ है। कई दफ़ा होता है कि भाई राज्य सरकार को फंड मिलता है और राज्य सरकार उतना फंड खर्च नहीं करती है, नतीजा क्या होता है, बहुत सारे फंड वापस केंद्र सरकार के पास चला आता है, ठीक है। तो वो जो देखभाल करना है वो सब कौन करता है, वो सब सी ए जी करता है, ठीक है। इसके अलावा इसका मुख्य और का एक काम क्या यहाँ पे है, आकस्मिक निधि के का, का जो परीक्षण है, ठीक है, वो फंड का भी परीक्षण ये करते रहता है। चलो नेक्स्ट हमारा एक काफ़ी इंपॉर्टेंट ये भी स्लाइड है, ये दो कारण स्लाइड है। एक तो भाई चलो एक धमाका है, इसलिए चिंता की बात ये है यहाँ पे कि कि भारत में भी ऐसे 740 टन अमोनियम नाइट्रेट रखा हुआ है, ठीक है, चेन्नई के बंदरगाह पर, और अगर यहाँ धमाका होता है तो वैसी स्थिति में क्या कहानी हो सकता है, इसलिए चिंता की बात है। पहले समझते हैं इसको। देखो लेबनान की राजधानी बेरूत में, ठीक है ना, सत्ताईस सौ पचास टन अमोनियम नाइट्रेट असुरक्षित तरीके से रखा हुआ था, इसमें धमाका हो गया और धमाका का शोर इतना ज़्यादा था कि वहाँ से लगभग ढाई सौ किलोमीटर दूर जो साइप्रस है वहाँ पे जा तक इसका आवाज़ गया है। यहाँ तक ये भी अनुमान किया गया कि रिक्टर पैमाने पर ये धमाका के कारण करीबन करीबन 3.5 से लेकर 4 तक का भूकंप तक का लोगों ने नोट किया है, ठीक है। अब कहते हैं इस धमाके ने 150 से ज़्यादा लोग की जान ली है और 5000 से ज़्यादा लोगों की को घायल किया है, ठीक है, इसलिए चिंता की बात है। अब यहाँ पे क्वेश्चन क्या आएगा, ये क्वेश्चन का एरिया होगा कि भाई अमोनियम नाइट्रेट क्या होता है और ये कब धमाका में बदल जाता है, ठीक है, और इसमें इस धमाके में कौन सा गैस लीक होता है। तो इस तरह की तमाम बातें आप लोगों को एग्जाम में पूछा सकता है, या और कौन कौन सा विस्फोट हुआ है। तो चलते हैं उस चर्चा की तरफ। तो पहले समझते हैं कि अमोनियम नाइट्रेट क्या है। देखो अमोनियम नाइट्रेट एक सफ़ेद रंग का एक गंधहीन ज्वलनशील रासायनिक पदार्थ होता है। इसे अमोनिया और नाइट्रिक अम्ल एच एन ओ थ्री, ठीक है ना, जो अमोनिया है और जो नाइट्रिक अम्ल है उसके लिए प्रतिक्रिया करके इसको तैयार किया जाता है।
ठीक है। जैसे हम लोग क्या है, अमो यूरियोटेलिक है कि अमोनोटेलिक है? हम लोग तो यूरियो यूरियो यूरियोटेलिक है, मतलब यूरिन में क्या निकलता है? यूरिया। और यही यूरिया जब बाहर यूरिन के साथ आता है तो कुछ देर के बाद उस यूरिन से गंध आने लगता है, क्योंकि यूरिन क्या होता है, वो अमोनिया में बदल जाता है। और अमोनिया में बदलने के लिए एक बैक्टीरिया होता है, उसका नाम होता है अमोनीफाइंग बैक्टीरिया, और उसी यूरिया को अमोनिया में बदलता है, अब वो गंध आता है। तो इसका भी जो गंध होता है कुछ ऐसा ही होता है, प्लस इसमें चूँकि नाइट्रिक एसिड भी होता है ये, ठीक है। अब देखो, अमोनियम नाइट्रेट का उत्पादन दुनिया भर में होता है, ठीक है, और खरीदने के लिहाज से सस्ता भी पड़ता है ये, ठीक है। इसका सबसे ज़्यादा प्रयोग दो काम में होता है, पहला है कि उर्वरक के तौर पर, ठीक है, और दूसरा इसका होता है कि खनन कार्य में विस्फोटक के रूप में, ठीक है। अब ये अत्यंत जो चूँकि तेज विस्फोटक है तो आग लगने पर इसमें धमाका होता है और इसके बाद खतरनाक गैस निकलने लगती है। अब इस पर विस्फोट से कौन कौन सा गैस निकलता है, इसके विस्फोट में जो चीज़ें इसमें डला हुआ वही निकलेगा, जैसे नाइट्रोजन का ऑक्साइड यहाँ निकलेगा, अमोनिया गैस खुद ये निकलता है, लोग को इसे सांस घुटना शुरू हो जाता है इसमें, ठीक है। ये जो, जो केमिकल है ये काफ़ी ज्वल ज्वलनशील है, विस्फोटक भी है, इसलिए इसका रख रखाव के लिए सरकारों के द्वारा इसके लिए कठोर कठोर नियम बनाया गया है। पर उस नियम का अनदेखी किया जाने के कारण क्या होता है, कई दफ़ा इस तरह के विस्फोट होते हैं और हो चुके हैं अब तक कई बार। अब है कि ये कितना खतरनाक है, इस बात को हम लोग समझते हैं। देखो, कहते हैं कि अपने आप में अमोनियम नाइट्रेट से कोई खतरा नहीं है, याद रखना, अपने आप में इसे कोई खतरा नहीं है, लेकिन अगर आपके पास अमोनियम नाइट्रेट की बड़ी मात्रा लंबे समय के लिए यूँ ही पड़ा रहे तो ये खराब होना शुरू हो जाता है। और असली दिक्कत तब आती है जब लंबे वक्त के लिए स्टोर करने पर ये वातावरण की नमी सोखने लगता है और नमी सोख कर ये चट्टान जैसा बन जाता है। और अब इसमें अगर विस्फोट होता है तो ये विस्फोट बेहद खतरनाक हो जाता है, बम का ये रूप ले लेता है, ठीक है। और यहीं से ये चिंता की बात हो जाती है, ठीक है। अब है कि मान लो इसका जो धमाका हुआ, उस धमाके से अब इसके जो धमाके हैं तो उसमें अमोनियम नाइट्रेट में जब ये धमाका होगा तो इस धमाके में क्या होगा, नाइट्रोजन ऑक्साइड मैंने अभी बताया था, और अमोनिया जैसी जहरीली गैस निकलती है, और इसके धुआं का जो रंग होता है वो नारंगी रंग का होता है, ठीक है। और ये धुआं नारंगी रंग के क्यों क्यों क्योंकि इसमें नाइट्रोजन डाइऑक्साइड के वजह से इसका रंग क्या होता है, नारंगी हो जाता है, और इसे अक्सर वायु प्रदूषण से जोड़ा जाता है। तो सवाल ये भी पूछ सकता है, ठीक है। यहाँ पे अब है कि अगर धमाके की जगह पर तेज़ हवा ना हुई तो आस-पास के लोगों को बड़ा खतरा इससे हो सकता है, ठीक है। अब क्या इसका इस्तेमाल बम बनाने के लिए हो सकता है? तो देखो, कोई भी केमिकल है तो उसका इस्तेमाल बम बनाने के लिए हम उसको बम बनाने के लिए भी हम करते हैं। तो साल उन्नीस सौ पंचानवे में अमेरिका की अब ठीक है ना, ओक्लाहोमा सिटी में हुए बम धमाके में अमोनियम नाइट्रेट का कहर दुनिया ने देखा है, ठीक है। उसके अलावा टिमोथी मैकवे ने दो टन अमोनियम नाइट्रेट का इस्तेमाल करके एक ऐसा बम तैयार किया था जिसने, जिसे एक फेडरल बिल्डिंग उड़ा दिया गया था और उस धमाके में एक सौ अड़सठ लोगों की मौत हो गई थी। इससे भी बड़ा हादसा हुआ था अमेरिका के इतिहास में सबसे जानलेवा जो औद्योगिक दुर्घटना था उस साल 1947 में टेक्सास के गल्वेस्टन में बे में हुआ था और बंदरगाह पर उसमें वहाँ पे खड़ा एक जहाज़ था जिसमें दो हज़ार टन अमोनियम नाइट्रेट का मात्रा रखा हुआ था और इसमें विस्फोट हुआ और इसमें लगभग लगभग पाँच सौ इक्यासी लोग मारा गया था। इसके बाद 2015 में चीन के तियानजिन बंदरगाह पर अमोनियम नाइट्रेट से जुड़ी एक दुर्घटना में एक सौ तिहत्तर लोग मारे गए थे। और मैंने भी कहा कि भारत में भी इसका एक बहुत बड़ा भंडार तो नहीं कह सकते हो, पर छोटा भंडार है। और इस लिहाज से मैंने अभी कहा था आप लोगों को कि 740 टन अमोनियम नाइट्रेट, ठीक है, यहाँ पे आप लोग देख सकते हो 740 टन अमोनियम नाइट्रेट भारत में चेन्नई के बंदरगाह पे पड़ा हुआ है और ये कहीं ना कहीं हमें चिंता, हमारे लिए चिंता का कारण है। और ऐसे कहीं भी हो, हालांकि यहाँ सेफली रखा हुआ है, पर इसका इसका, इसका ये कितना सेफ है ये इसका परीक्षण करना ज़रूरी है, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं, मॉरिशस ने की पर्यावरण आपातकाल की घोषणा, इसके पीछे कारण क्या है इसको देखो। 8 अगस्त 2020 को, ठीक है, मॉरिशस के द्वीप को जापानी स्वामित्व वाले जहाज के कारण तेल रिसाव हुआ और इसी कारण पर्यावरणीय आपातकाल को घोषित करना पड़ा है, ठीक है। तो जापानी कंपनियों नागासाकी शिपिंग लिमिटेड और ओकियो मैरीटाइम कॉरपोरेशन का एम बी वाक्सियो 4000 टन ईंधन लेकर ब्राज़ील से सिंगापुर जा रहा था, ठीक है। और सिंगापुर जाने के इस अब इसमें हुआ कि जो जहाज़ था उसके पतवार पर दिखाई देने वाली जो दरारें थी उसको कहा गया कि भाई ये तेल के फैलने के कारण बना है, ठीक है, और इसलिए यहाँ जो रह रहे जो लोग हैं वो सब खतरे में हैं। और मॉरिशस सरकार ने इसी कारण से, ठीक है, फ्रांसीसी सरकार से अपील किया है कि भाई वो आकर के आगे बढ़े और इनका मदद करे, ठीक है। और इस दिशा में फ्रांस से मदद के लिए अपील किया गया है, ठीक है। और इसमें हुआ कि भाई फ्रांस का जो ये रियूनियन द्वीप है वो मॉरिशस के सबसे करीब है। यह द्वीप कहाँ पे है रियूनियन द्वीप? तो यह द्वीप हिंद महासागर में है, ठीक है। और ये द्वीप बेसिकली फ्रांस का एक प्रमुख सैन्य अड्डा है, ठीक है। भारत ने मार्च 2020 में रीयूनियन द्वीप से पहली बार फ्रांसीसी नौसेना के साथ कॉर्पेट मतलब समन्वित गश्ती दल नामक संयुक्त गश्ती का संचालन किया था। ओके, अब है कि भारत मॉरिशस के बीच में क्या संबंध है, इसको समझते हम लोग हैं। इसके लिहाज से मॉरिशस तटीय सुरक्षा निगरानी रडार, सहित भारत के सुरक्षा ग्रिड का एक हिस्सा है। याद रखना इस बात को कि मॉरिशस तटीय सुरक्षा निगरानी रडार सहित भारत के सुरक्षा ग्रिड का एक हिस्सा है। मॉरिशस के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार और मॉरिशस नेवी के प्रमुख भारतीय अधिकारी हैं। भारत के पास मॉरिशस के साथ कई मुक्त व्यापार समझौते हैं। इसमें अवैध आर्थिक अपराध, मछली पकड़ने, मानव तस्करी, ड्रग्स, ठीक है ना, जैसे कई चीज़ों को से जुड़े हुए अपराधियों तथा घुसपैठ को रोकने के लिए विकसित किया गया है। और इसके अलावा ई ई जेड, ठीक है ना, निगरानी और एंटी पायरेसी ऑपरेशन को भी इसमें शामिल किया गया है, ठीक है। अब है मॉरिशस भारत के लिए प्रत्यक्ष विदेशी निवेश के शीर्ष स्रोतों में से एक है। भारत को मॉरिशस से 15 से 16 बिलियन अमेरिकी डॉलर का प्रत्यक्ष विदेशी निवेश प्राप्त होता है। इस द्वीपीय राष्ट्र के साथ द्विपक्षीय संबंध भारत के लिए हिंद महासागर क्षेत्र में अपनी रणनीतिक स्थिति के लिए महत्वपूर्ण है। इस बात को याद रखना। हमारा अगला स्लाइड है यहीं पे कि जो हिंद महासागर है, जो आप लोग देख रहे हो, हिंद महासागर में स्ट्रिंग ऑफ पर्ल्स, ठीक है, की चीनी रणनीति का मुकाबला करने के लिए भारत रीयूनियन और कोकोस द्वीप जो ऑस्ट्रेलिया में है, अपने ठिकानों का लाभ उठाने के लिए फ्रांस, अमेरिका और ऑस्ट्रेलिया के साथ समझौतों के माध्यम से एक ही क्षेत्र में खुद को बढ़ा रहा है। मॉरिशस का एजलेगुआ द्वीप, मॉरिशस का एजलेगुआ द्वीप को रणनीतिक संपत्ति के विकास के लिए भारतीय सेना के पट्टे पर दिया गया है और यह द्वीप मॉरिशस द्वीप के उत्तर में स्थित है, ठीक है। अब भारतीय रेलवे ने किसान रेल की शुरुआत कर दिया है। देखो यहाँ पे दो तीन बातें हैं इम्पोर्टेंट। एक तो है कि भारतीय रेलवे ने जो रेल का शुरुआत किया है वो रेल बेसिकली महाराष्ट्र के देवी लाली, ठीक है, महाराष्ट्र के देवी लाली नासिक से सात अगस्त को बिहार के दानापुर के लिए रवाना किया गया और अगले दिन ये ट्रेन लौट के आ गया। ये ट्रेन बेसिकली चलता फिरता एक प्रकार का कोल्ड स्टोरेज है और इस ट्रेन के चलाने का उद्देश्य सिर्फ इतना है कि किसानों के द्वारा जो भी चीज़ें कच्चे सामग्री से पैदा किया जाता है, चाहे ताज़ा सब्जी हो, फल हो, फूल हो, इन सब का जो ट्रांसपोर्टेशन है वो सरल, इजी हो जाए, कंफर्ट हो जाए, ताकि किसानों का आमदनी बढ़े और यही सोच करके इस ट्रेन को चलाया गया है। तो आप लोगों को यहाँ पे इन्हीं बातों को ध्यान में रखना है। शेष आप लोग इस वीडियो में पढ़ लोगे, ठीक है। चलो फिर आगे हम लोग वीडियो बनाएंगे, उसको देखते हैं। आज के लिए बस इतना ही। Thank you, bye.